हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Lord Buddha study centre Dharha के यूट्यूब चैनल में। आज मैं सुरेंद्र कुमार आपके लिए विद्यासागर अंकगणित का Area यानी क्षेत्रफल का Class-9 लेके आया हूं दोस्तों। तो इससे पिछले वीडियो में मैं आपको बताया था दोस्तों प्रश्न संख्या अड़तीस तक, और आज के वीडियो में मात्र दो क्वेश्चन करेंगे और उसको दो तरीका से बनाएंगे। जो क्वेश्चन बहुत ही बड़ा है देखने में, लेकिन मैं आपको आसानी से आसानी में समझाने का प्रयास करूंगा। और एक चीज बता दूं दोस्तों, क्लास वन और टू इंट्रोडक्शन क्लास है और वन में क्लास वन जो दिया गया है उसमें पैंतीस प्रश्न का पीडीएफ दिया गया है, उसको डाउनलोड करके जरूर बनाइएगा। और दोस्तों एक चीज बता दूं और कि देखिए ये अध्याय सत्रह है, इससे पहले मैंने सोलह अध्याय तक अपडेट दे दिया है। यदि नहीं देखें तो प्ले लिस्ट के माध्यम से सारे वीडियो आसानी वे में मिल जाएगा, वहां से पूरे बुक का लगभग आप वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिए प्रश्न को ध्यान से। उनचालीस नंबर प्रश्न है, किसी आयताकार मैदान की लंबाई चौबीस मीटर तथा चौड़ाई पंद्रह दशमलव पांच मीटर है। मैदान के बीचों बीच उसकी भुजाओं के समांतर एक दूसरी को काटती हुई दो सड़कें बनानी है। तो कहता है लंबी और छोटी सड़कों की चौड़ाई क्रमशः दो मीटर और दो दशमलव चार मीटर है। यदि सड़क छोड़कर बाकी मैदान में घास लगाने का खर्च एक दशमलव सात पांच रुपये प्रति वर्ग मीटर हो तो घास लगाने का कुल खर्च ज्ञात करें। तो चलिए इसको ध्यान से फिगर बनाते हैं और आपको अच्छी तरह से समझना है। ये प्रश्न आप बिल्कुल आसानी वे में समझेंगे। तो दोस्तों किसी भी वीडियो को आप अंत तक देखेंगे और इसको मैं दो तरीका से बताऊंगा और चालीस नंबर प्रश्न को भी दो तरीका से बताऊंगा, इन दोनों को ध्यान से देखना। तो इससे पहले वीडियो में मैं भी आपको दोनों तरीका बताया था, यदि आप उसमें नहीं समझे तो इसमें बिल्कुल समझेंगे। तो देखना है ध्यान से। तो चलिए सबसे पहले इसका फिगर बनाते हैं, ध्यान से देखना है, कुछ नहीं है, यदि समझ गए तो आप बिल्कुल आसानी वे में बना लेंगे। चलिए दोस्तों पेज को थोड़ा सेटअप करते हैं क्योंकि फिगर बना करके समझाना पड़ेगा। चलिए अलग अलग पेज में फिगर बनाते हैं। चलिए इसमें फिगर बना लेते हैं और आपको समझाते हैं। चलिए अब देखिए फिगर को ध्यान से समझिए। देखिए आपको क्या कहता है, आयत। सबसे पहले आयत बनाना, थोड़ा बना बड़ा बनाते हैं, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, कुछ नहीं है। एक बार यदि समझ गए तो आप बिल्कुल बना लेंगे। ऐसा देखिए मैं बना लिया आयत, उसमें देखिए क्या कहता है, आपका लंबाई दे दिया है 24 मीटर। ध्यान दीजिएगा, लंबाई ये हो गया 24 मीटर। अब देखिए चौड़ाई कितना दिया है, तो देखिए ये हो गया चौड़ाई। तो चलिए चौड़ाई को इधर नोट करते हैं, तो पंद्रह दशमलव पांच मीटर क्या दे दिया है चौड़ाई। अब देखिए कहता है आगे, कहता मैदान के बीचों बीच, यानी ये बीचों बीच हो गया, ये बीचों बीच हुआ। तो क्या कहता है, तो कहता है देखिए समानांतर होता है, समानांतर देखिए एक दूसरे के यानी लंबाई के समानांतर और चौड़ाई के समानांतर बीचों बीच में क्या करता है, लंबा लंबी जो है उसके समानांतर कितने मीटर, तो उसके समानांतर दो मीटर। चलिए लंबाई ये है, तो इसके समानांतर कितने मीटर की देखिए चौड़ी वाले रास्ता को बीचों बीच बनाया, तो देखिए ये बनाया, तो इसका जो आपको कहता है इसका जो चौड़ाई है यहाँ से यहाँ तक लंबाई के समानांतर इसका आपको चौड़ाई दे दिया है दो, सॉरी दोस्तों देखिए दो दिया है, दो दशमलव चार नहीं दो दिया है। इसको ध्यान से देखिएगा, लंबाई के समानांतर जो दे दिया है चौड़ी कितनी है तो दो मीटर, और देखिए चौड़ाई के भी समानांतर दे दिया है तो चौड़ाई ये हुआ, देखिए ये लंबाई बड़ा भुजा लंबाई छोटा भुजा चौड़ाई, तो, तो कहता है उसके बाद देखिए चौड़ाई के समांतर भी कहता है, तो चौड़ाई के समानांतर कितना कहता है, तो देखिए ये दस, ये कहता है दो दशमलव चार है। अब देखिए ये आपका फिगर हो गया। अब इसमें देखिए ध्यान से देखना है, ये फिगर बन गया। तो देखिए ये जो यहाँ से यहाँ तक आप देख रहे हैं ये दो दशमलव चार हो गया, कितना हो गया, ये हो गया दो दशमलव चार, यहाँ भी यहाँ से यहाँ तक दो दशमलव चार, दो दशमलव चार, और यहाँ हो गया दो, ये दो यहाँ से यहाँ तक दो। ध्यान से एक बार समझ लीजिए। अब आपको कहता क्या है, देखिए इस रास्ते को छोड़ के, देखिए ये कहता है यदि सड़क को छोड़कर बाकी मैदान, इस सड़क यहाँ से यहाँ तक हो गया, ऐसे हो गया सड़क यहाँ से यहाँ तक, इधर भी हो गया सड़क, इस सभी को छोड़कर ये जो आप देख रहे हैं, तो कहता है इसमें देखिए इसमें क्या कहता है, इसमें कहता है इसमें घास लगाने का कुल खर्च, तो इसमें कहता है ना कि ये सड़क वाले में। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये बड़ा क्या देख रहे हैं आयत, क्या देख रहे हैं आयत, तो इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। इसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, तो लंबाई गुने चौड़ाई। तो बड़ा का लंबाई क्या है, बड़ा का लंबाई है आपका चौबीस, बड़ा का लंबाई कितना है, बड़ा आयत का लंबाई चौबीस है, ध्यान रखिएगा बड़ा आयत का लंबाई कितना है चौबीस, और इसका चौड़ाई कितना है पंद्रह दशमलव पांच, चौड़ाई कितना है पंद्रह दशमलव पांच। तो इसका क्षेत्रफल कैसे निकालेगा, लंबाई गुने चौड़ाई।
तो देखिए लंबाई हो गया चौबीस और चौड़ाई कितना हो गया पंद्रह दशमलव पांच हो गया। इसको देखिए गुना कर लीजिएगा तो आपको गुना करने के बाद कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा तीन सौ बहत्तर। उसके बाद देखिए कुछ आएगा तो दशमलव जो उड़ाइएगा जीरो उड़ जाएगा। तो इतना आ गया ये बड़ा का क्षेत्रफल। ध्यान रहे कि किसका क्षेत्रफल आया, बड़ा का क्षेत्रफल। यदि मान लीजिए इसका क्षेत्रफल निकाल लेंगे और इसका क्षेत्रफल निकालेंगे और इसमें से बड़ा में से घटा लेंगे तो ये सारे क्षेत्रफल बढ़ जाएंगे। तो ऐसे भी बना सकते हैं। चलिए इसी तरीका से पहले बनाते हैं। ये फर्स्ट मेथड है, यह ध्यान से देखना है। चलिए अब देखिए अलग अलग डायग्राम बना के आपको समझाते हैं। सबसे पहले देखिए ये क्या करते हैं, ये देखिए ऐसे एक डायग्राम बनेगा, यहां से यहां तक एक आयत बन जाएगा। तो देखिए ऐसे देखिए दोस्तों एक आयत आपका बनेगा। ये क्या हो गया दो मीटर, क्या हो गया दो मीटर चौड़ा कहता है, यहां से यहां तक चौड़ा हो गया। और लंबा देखिए यहां से यहां तक का बनाया हुआ, तो लंबाई कितना हो गया, तो लंबाई हो गया चौबीस। अब देखिए इसका क्षेत्रफल निकालिएगा यहां से यहां तक, ऐसे बनेगा, ऐसे बनेगा यहां से यहां तक। देखिए मैं छोटा बना दिया, चलिए इसको आप ऐसे करके बना लीजिएगा इतना बड़ा। तो देखिए ये तो दो ही होगा और इसका जो लंबाई हो जाएगा कितना चौबीस, चौड़ाई क्या हो जाएगा दो। इसका क्षेत्रफल कैसे निकालिएगा, तो लंबाई गुने चौड़ाई। तो यहां से यहां तक का क्षेत्रफल आपका क्या हो जाएगा, लंबाई गुने चौड़ाई, तो चौबीस दूना अड़तालीस। क्या हो गया यहां से यहां तक, ध्यान रहे यहां से यहां तक का आपका कितना हो गया क्षेत्रफल अड़तालीस हो गया। अब देखिए इसी तरह से ध्यान से देखना है। अब इसी तरह से ऐसे एक और बन रहा है फिगर, तो इसका भी क्षेत्रफल निकालेंगे तो देखिए ऐसे बनेगा आपका फिगर। चलिए ध्यान से देखिए देखिएगा ऐसे बनेगा, ऐसे फिगर बनेगा। तो देखिए ये चौड़ा कितना दिया है दो दशमलव चार, और देखिए ये ऐसे हो गया। तो ये बड़ा के लिए आपको ये क्या हो गया, बड़ा के लिए चौड़ाई, लेकिन ये ऐसे जब बना तो चौड़ा ये हुआ, लंबा ये हो जाएगा। लंबा कितना है यहाँ से यहाँ तक इसका लंबाई ये हो जाएगा पंद्रह दशमलव पाँच। इसका भी क्षेत्रफल निकालिएगा, इसका क्षेत्रफल निकालिएगा तो लंबाई गुने चौड़ाई कीजिएगा। तो क्या कीजिएगा, लंबाई इतना हो गया, चौड़ाई इतना हो गया, इस दोनों को गुना कीजिएगा, इस दोनों को गुना कीजिएगा, लंबाई गुने चौड़ाई। तो इस दोनों को गुना करने के बाद आपको कितना आएगा, तो ध्यान देना है, इस दोनों को गुना करेंगे। चलिए तो इसको गुना करने के बाद देखिए इस ये हो गया आपको लंबाई, ये हो गया चौड़ाई, इसको गुना कीजिएगा तो सैंतीस दशमलव दो आ जाएगा। तो इसका क्षेत्रफल कितना हो गया सैंतीस दशमलव दो और इसका क्षेत्रफल हो गया अड़तालीस। तो इधर से देखिए इसका क्षेत्रफल हो गया आपको अड़तालीस और इसका क्षेत्रफल क्या हो गया, इसका क्षेत्रफल हो गया सैंतीस दशमलव दो हो गया। अब देखिए इधर से जब मैं काउंट कर रहा था तो इधर ये इसका जो क्षेत्रफल इधर भी, इधर से भी काउंट हो रहा था और इधर से भी क्या हो रहा था, काउंट हो रहा था, यानी ये दो बार काउंट हुआ। तो चलिए इसको समझते हैं। देखिए ऐसे फिगर बन गया, यानी कहने का अर्थ ऐसे एक बार मैं क्या क्या ऐसे बनाया और एक बार ऐसे बनाया। तो इधर से जब काउंट किया तो इतना क्षेत्रफल आया होगा, और इधर से भी क्या किया, इधर से भी बनाया तो इतना क्षेत्रफल आया। तो इसका देखिए इधर से दिया हुआ है चौड़ाई दो और इधर से कितना दिया हुआ है, इधर से दिया हुआ है दो दशमलव चार। तो इसको चलिए यहाँ समझिए, ये हो गया दो और ये देखिए दो दशमलव चार हो गया। तो ये भी एक प्रकार का क्या बन गया, आयत बन गया। तो दो बार इसको काउंट किया गया है, एक बार आयत क्या करेंगे, घटा लेंगे, एक आयत घटा लेंगे। तो देखिए ये हो गया आपको लंबाई बड़ा है तो लंबाई हो गया, और ये क्या हो चौड़ाई। देखिए फिगर आपको देखने में थोड़ा भिन्न लग सकता है इसको, लेकिन मैं क्या इसको आप बड़ा है इसको बड़ा बना के समझ जाइएगा। तो देखिए इसका फिगर बनाइएगा तो ये इस प्रकार का बनेगा। देखिए इस प्रकार का देखिए बड़ा बना लेते हैं तो लंबाई देखिए इतना हो जाएगा और चौड़ाई दो हो गया, इसका क्षेत्रफल दो बार काउंट किया गया है, एक बार क्या करेंगे घटा लेंगे, एक बार क्या करेंगे घटा लेंगे। इसको गुना कीजिएगा तो चार दूनी आठ दशमलव दो दो, दो दूनी चार हो जाएगा। तो इसको दो बार काउंट किया गया था। तो चलिए अब क्या करते हैं, इसको देखिए पहले इसको जोड़ लेते हैं। तो देखिए चलिए जोड़ लेते हैं, इसको जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, दशमलव दो आठ सात पंद्रह, आठ सात पंद्रह हो गया, चार तीन सात एक आठ, इतना हो गया। तो अब देखिए इतना हो गया, तो ये हो गया आपको किसका क्षेत्रफल हो गया। अब देखिए इसका क्षेत्रफल प्लस इसका क्षेत्रफल, तो इसका तो क्षेत्रफल मैं नहीं घटाया, चलिए इसका क्षेत्रफल घटाएंगे। चलिए अब इसका क्षेत्रफल क्या करेंगे, देखिए ये आपको फोर दशमलव एट, इसको क्या करेंगे घटाएंगे। घटाने के बाद देखिए ये आ जाएगा चार, और ये हो गया आपको कितना जीरो, ये हो गया अस्सी। अब देखिए फाइनली ये जो आया अस्सी दशमलव चार, ये किसका क्षेत्रफल आया, तो देखिए इसका क्षेत्रफल प्लस इसका क्षेत्रफल, ये कितना आ गया अस्सी दशमलव चार। तो पूरे का क्षेत्रफल कितना है, तो पूरे का क्षेत्रफल है तीन सौ बहत्तर, यहाँ है तीन सौ बहत्तर पूरे का क्षेत्रफल, और उसमें से इसका क्षेत्रफल और इसका क्षेत्रफल यदि हम घटा लेते हैं, यदि हम घटा लेते हैं इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। तो चलिए इसको घटाते हैं। दोस्तों देखिए वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाता है, लेकिन मेरा प्रयास रहता है कि आप अच्छी तरह से जरूर समझें। चलिए इसको घटाइएगा तो देखिए ये हो गया छ, अब देखिए ये कितना हो गया एक, अब ये हो गया नौ, ये कितना हो गया दो, इतना हो गया ये मैदान का क्षेत्रफल, ये मैदान का क्षेत्रफल। इसमें क्या करता है, इसमें आपको घास लगाना है। क्या करना है, घास लगाना है। चलिए अब आगे समझते हैं प्रश्न को। कहता है देखिए घास लगाने का जो खर्च है, जब एक वर्ग मीटर यानी एक मीटर स्क्वायर, ध्यान दीजिएगा एक मीटर स्क्वायर क्या करता है, घास लगाने का खर्च एक दशमलव सेवन फाइव रुपया लगता है। तो टोटल तो इतना लगाना है, इतना क्षेत्रफल में, काहे कि इतना उसका क्या है, घास लगाने का लगा लगाने वाला क्षेत्रफल है। देखिए इतना भाग, इतना भाग, इतना भाग लगाना, इन सभी का क्षेत्रफल में लगाना है। तो एक मीटर में जब इतना खर्च पड़ता है तो टोटल इतना लगाना है, तो इतना से इसमें गुना हो जाएगा, तो एक दशमलव सेवन फाइव गुने उनतीस उनतीस एक दशमलव छः इतना में लगाना है, इतना को गुना कर लीजिएगा। तो देखिए गुना करने के बाद आपका आंसर क्या आ जाएगा, देखिए आप गुना कर लीजिएगा, इतना देखिए इसके बाद आ जाएगा इतना आएगा, यानी पाँच सौ दस दशमलव तीन जीरो इतना रुपया उसको क्या पड़ेगा, खर्च पड़ेगा। एक मीटर में एक मीटर स्क्वायर उसको क्या करने में, घास लगाने का जो खर्च होता है एक दशमलव सात पाँच लगता है। टोटल किस किस में लगाना है, देखिए ये भाग में लगाना है, तो इन सभी भागों का क्षेत्रफल इतना हो गया, इतना भाग में लगाना है, इतना से गुना करेंगे तो आपका आंसर देखिए इतना आ जाएगा। तो दोस्तों इसमें देखिए आपको परेशानी नहीं हुई होगी, यदि परेशानी हो, होती है तो आप कमेंट कीजिए। अब चलिए दूसरा तरीका से इसको समझते हैं, पहले देखिए आंसर मिलाते हैं। चलिए देखते हैं आंसर इसका दो नंबर ऑप्शन होगा। अब चलिए दूसरा तरीका से बनाते हैं, ध्यान से देखिएगा। तो देखिए इसका सेकेंड मेथड, पहले फिगर समझिए, फिगर में ही कमाल है और कुछ नहीं है। चलिए अब देखिए दोस्तों, इस वीडियो को मैं थोड़ा अपडेट करने में आपको समय लगा दिया, उसके लिए आपसे क्षमा प्रार्थी हूँ, क्योंकि मेरा डिवाइस थोड़ा टेक्निकल प्रॉब्लम आ गया था, इसीलिए आपको मैं ये अपडेट नहीं दे पाया, इसके लिए आप सभी को सॉरी बोल रहा हूँ। चलिए अब चलिए इसको समझना, ये प्रश्न को देखिए डायग्राम पहले बनाते हैं। तो पहला आपका डायग्राम जो था कैसा था उसको समझिए। देखिए ये बहुत आसानी में बन जाएगा। तो चलिए अब देखिए इसको समझते हैं। तो इसका आपको लंबाई दे दिया है कितना, देखिए ये दे दिया है चौबीस, चौड़ाई कितना दे दिया है तो पंद्रह दशमलव पाँच। अब देखिए प्रश्न के अनुसार जो डायग्राम है ऐसा बनाया गया था, देखिए ऐसा, ये दो मीटर क्या कहता है चौड़ा है, और इधर से जो है आपका, इधर से क्या कहता है दो दशमलव चार मीटर, दो दशमलव चार मीटर ये आपका चौड़ाई था, और इधर से कितना था ये चौड़ा दो मीटर। अब चलिए इसको बारीकी समझते हैं। देखिए हमको निकालना है मुख्य रूप से इसका क्षेत्रफल, तो इसका क्षेत्रफल। अब देखिए आपको यहाँ मैं समझा रहा हूँ, थोड़ा गौर से देखिएगा, आप बिल्कुल समझेंगे। चलिए अब देखिए इसको क्या करते हैं, ध्यान से देखिएगा। चलिए आपको सिर्फ समझना है। देखिए ऐसा डायग्राम बना सकते हैं। अब देखिए कैसा डायग्राम बनाएंगे। देखिए देखिए दोस्तों मैथ है, आप इसको किसी तरीका से, एक तरीका कोई खास मेथड नहीं हो सकता है, आप किसी तरीका से बना सकते हैं, वो बिल्कुल सही होगा। तो चलिए अब देखिए ये क्या कहता है, ये जो आपको कहता है लंबाई के, देखिए इसको नीचे कर देते हैं। ये जो आपका खाना है दो मीटर, क्या कहता है दो मीटर आपका नीचे से मैं रख देता हूं। देखिए हमको क्या करना है, इसको ये दोनों खाने को ऊपर कर देना है और ये जो आप ऐसे देख रहे हैं इसको इधर कर देते हैं। थोड़ा ध्यान से देखिएगा, कुछ नहीं है, आसानी वे में समझ आ जाएगा। ये ऊपर उठ के जाएगा तो कैसे बनेगा, चलिए इसको डायग्राम बनाते हैं। ऐसे बनेगा, अब देखिए दोस्तों ऐसे बनेगा, अब ऐसे बनेगा, यानी ये सब जो है आपका घास लगाने का क्षेत्रफल। अब मैं क्या किया, इसको पूरे को उठा के नीचे कर दिया और इसको उठा के इधर कर दिया। तो ये देखिए दो दशमलव चार मीटर चौड़ा इधर दिया हुआ है और ये आपको क्या कहता है दो मीटर चौड़ा है। तो चलिए ये घास वाले क्षेत्रफल को हमको निकालना है। ये इसमें देखिए क्या कहता है, घास लगाना है, तो इसका क्षेत्रफल निकालना है और क्या करेंगे, तो चलिए इसको समझिए। पूरा का लंबाई दे दिया है आपको कितना, तो चौबीस, चौबीस दे दिया है और हमको इतना का ही लंबाई निकालना है ताकि इतना का क्षेत्रफल निकल सके। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए सबसे पहले छायांकित भाग का लंबाई निकालेंगे। इतना तो हो गया, इतना तो हो गया, देखिए ये रास्ता टाइप का, ये सड़क हो गया इतना दूरी में। तो अब देखिए छायांकित भाग कितना हुआ, तो इतना कम ही होगा, दो दशमलव चार कम होगा। इसमें से दो दशमलव चार घटाइएगा तो लंबाई क्या हो जाएगा, छायांकित भाग का लंबाई, ध्यान से देखिएगा, ये हो गया चौबीस, ये क्या हो गया चौबीस। अब इसमें से क्या करेंगे, दो दशमलव चार, दो दशमलव चार घटाएंगे तब हो जाएगा यहां से यहां तक आपका क्या हो जाएगा लंबाई, तो यानी छायांकित भाग का लंबाई। अब देखिए ये हो गया दशमलव का घटाव, चलिए घटाइएगा, छह हो गया। अब इसको घटाइएगा तो कितना हो जाएगा, देखिए ये हो गया छह, ये हो गया तीन, एक, ये हो गया दो, ये लंबाई हो गया यहां से यहां तक, पहले था पूरा चौबीस और छायांकित भाग का सिर्फ कितना हो गया इक्कीस दशमलव छह। अब चलिए इसमें समझिए आप चौड़ाई, क्या समझिए चौड़ाई, चौड़ाई यहां से यहां तक आपका कितना दिया होता है, यहां से यहां तक पूरा दिया होता है पंद्रह दशमलव पांच। अब इसमें से क्या करेंगे, इतना दूरी तो हमको छोड़ना है, काहे कि हमको निकालना है इतना ही दूरी का चौड़ाई, इतना ही छायांकित भाग का। तो देखिए पूरा हो गया पंद्रह दशमलव पांच, इसमें से क्या करेंगे दो घटा देंगे, ये हो जाएगा पांच, घटाएंगे तो पांच दशमलव तीन सॉरी दोस्तों, देखिए ये हो गया पाँच दशमलव, इधर से करेंगे, उसके बाद क्या लिखेंगे, तीन हो गया, एक हो गया, इतना हो गया। देखिए ये छायांकित भाग का क्या हो गया, तेरह दशमलव पांच आपका चौड़ाई हो गया। अब इसका क्षेत्रफल निकल जाएगा आसानी में। क्षेत्रफल क्या लगाइएगा, लंबाई गुने चौड़ाई, तो लंबाई हो गया इतना, चौड़ाई कितना हो गया तेरह दशमलव पांच, इस दोनों को गुना कर दीजिए, आंसर आपका एक बार में आ जाएगा। लेकिन थोड़ा ध्यान देने की बात है। अब चलिए इसको दोनों को जब गुना कीजिएगा तो गुना करने के बाद देखिए क्या आ जाएगा, तो देखिए आ जाएगा इतना, आप गुना कर लीजिएगा तो देखिए गुना करने के बाद इतना आएगा। अब देखिए ये तो आ गया इन सभी का क्षेत्रफल, लेकिन क्या कहता है आपका प्रश्न में, एक मीटर स्क्वायर जब क्या करता है, एक मीटर स्क्वायर जब क्या करता है घास लगाता है तो उसका खर्च एक दशमलव सेवन फाइव पड़ता है। टोटल इतना लगाना है तो इतना से आप गुना कर लीजिएगा। देखिए गुना करने के बाद आपका आंसर बिल्कुल सटीक दिखाई देगा, इतना आपका आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों ये भी आप समझ गए होंगे। और 40 नंबर प्रश्न का भी इस तरीका से बनाएंगे और, और एक अन्य तरीका से बताएंगे। ये मेरे ख्याल से बहुत शॉर्टकट है, यदि आप समझ गए होंगे तो यही तरीका को अपनाइएगा, बहुत सटीक में बन जाएगा, थोड़ा ध्यान से बनाइएगा। तो दोस्तों अब चलते हैं 40 नंबर प्रश्न को। तो दोस्तों अब करते हैं 40 नंबर प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है और ध्यान से आपको इसको देखना है। प्रश्न है, एक बगीचे की लंबाई 70 मीटर और चौड़ाई 45 मीटर है, उसके ठीक बीचों बीच भुजाओं के समांतर परस्पर लंब दो सड़कें हैं, जिनमें से प्रत्येक की चौड़ाई 2.4, देखिए दोस्तों यहां मिस हो गया, 2.4 मीटर होना चाहिए, ये गलत लिखा गया है, 2.4 आप यहां मीटर कर लीजिएगा। ये चौड़ाई कहता है 2.4 क्या होगा, चौड़ाई होगा, रुपया नहीं होगा, ये देख गलत लिखा गया है, मिसप्रिंट हो गया है। तो कहता है तो सड़क का क्षेत्रफल, सड़क का क्षेत्रफल निकालना है और बगीचे के शेष भाग का क्षेत्रफल निकाले। तो चलिए अब इसको आपको डिटेल से समझाते हैं। चलिए पहले डायग्राम बनाते हैं, इसको देखिएगा आपको बिल्कुल समझ में आएगा। इसको भी दो तरीका से बताएंगे। चलिए वैसे देखिए मेरा वीडियो बड़ा हो जाता है, लेकिन मेरा विश्वास रहता है कि आप वीडियो को अंत तक देखेंगे तो जरूर आपको समझ में आएगा। चलिए और देखिए सार्थक कमेंट भी आता है, कुछ लोग ऐसे कहते हैं इसको थोड़ा डिटेल से बताइए, लेकिन क्या होता है मैं जो बताता हूँ कुछ लोग को कमेंट भी आता है कि इसको समझ में नहीं आया। तो चलिए तो उनको क्या करना होगा, थोड़ा रिवीजन करना होगा और जो मैं साधित प्रश्न देता हूँ इसका सॉल्व प्रश्न उसको आप जरूर बनाया कीजिए। तो चलिए अब करते हैं इसका डायग्राम बनाते हैं। तो क्या कहता है देखिए ऐसा डायग्राम आपका बन जाएगा। ऐसा देखिए 70 मीटर क्या कहता है लंबा और 45 मीटर चौड़ा। और देखिए यहाँ क्या कहता है, यहाँ आपको कहता है लंब, लंब कहता है लंब, लंबाई के अनुसार इधर से भी देखिए, इधर से भी, इधर से भी, बीचों बीच क्या कहता है, बीचों बीच में जो है दोस्तों, बीचों बीच में कितना देखिए कहता है दो दशमलव चार मीटर चौड़ा, इधर से भी दो दशमलव चार मीटर चौड़ा, इधर से भी दो दशमलव चार मीटर चौड़ा, इसकी चौड़ाई है दो दशमलव चार मीटर है। तो चलिए इसको कैसे बनाएंगे, तो अब आपको क्या कहता है, इस सड़क का क्षेत्रफल निकालने के लिए, और ये जो आप देख रहे हैं इसका भी क्षेत्रफल कहता है निकालने के लिए। जैसे पिछले पिछले मैं आपको प्रश्न बताया था वैसे भी बनाएंगे तो आपको बनेगा, और उसी तरीका से समझते हैं। तो चलिए सबसे पहले सड़क का क्षेत्रफल निकालते हैं। तो सड़क का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, तो देखिए ऐसा डायग्राम बनेगा। देखिए दोस्तों ये थोड़ा वीडियो बड़ा हो सकता है क्योंकि इसमें देखिए कुछ टेक्निकल प्रश्न है, समझने वाला प्रश्न है। देखिए ऐसे यहाँ से यहाँ तक डायग्राम बनेगा, तो यहाँ से यहाँ तक का जब डायग्राम बनेगा तो लंबाई कितना हो जाएगा सत्तर, और देखिए चौड़ाई तो इतना ही होगा दोस्तों, कितना हो जाएगा दो दशमलव चार। इसको गुना कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, देखिए इसको गुना कीजिए सात चौके अट्ठाईस, देखिए इसका क्षेत्रफल निकालिएगा यहाँ से यहाँ तक क्या हो जाएगा सात चौक अट्ठाईस, और सात एकम सात, सात एकम सात हो गया और दो नौ हो गया। तो और देखिए एक जीरो दीजिएगा, उसके बाद दशमलव बैठाइएगा तो ये हो गया इतना हो जाएगा। तो देखिए ये क्या हो गया, ये यहां से यहां तक क्षेत्रफल हो गया। और देखिए एक चीज और समझिए, अब चलिए एक चीज और समझाते हैं, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ मिस हो गया, सात दूनी चौदह और दो कितना हो जाएगा सोलह हो जाएगा, छह हो जाएगा यहाँ। अब चलिए इतना हो गया यहाँ से यहाँ तक। अब देखिए यहाँ से अब इसको निकालते हैं, इसका क्षेत्रफल निकालेंगे और जोड़ के और ये बीच वाला घटा देंगे, दो बार इधर से भी काउंट हुआ, इधर से भी काउंट हुआ, ये दो बार काउंट हुआ, घटा देंगे, आपका रास्ता का क्षेत्रफल आ जाएगा। चलिए ऐसे भी एक आपका डायग्राम बनेगा, ऐसे डायग्राम देखिए कैसे बनेगा। तो ये देखिए चौड़ाई हो गया दो दशमलव चार और इसका देखिए यहाँ से यहाँ तक का जो लंबाई दे दिया आपको कितना दे दिया है पैंतालीस, इसको गुना कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, इसका क्षेत्रफल निकालिएगा तो पैंतालीस गुने दो दशमलव चार। अब देखिए इस दोनों को गुना कीजिएगा कितना हो जाएगा, देखिए इतना हो जाएगा, दशमलव में कुछ आएगा एक जीरो तो वो हट जाएगा। देखिए इतना आ गया, इसका क्षेत्रफल क्या हो गया इतना हो गया एक सौ आठ और इसका क्षेत्रफल कितना हो गया एक सौ अड़सठ। और इसमें क्या लगा दो बार, देखिए ये आपको दो दशमलव चार, दो दशमलव चार, इधर से भी दो दशमलव चार और इधर से भी दो दशमलव चार, ये दो दशमलव चार, दो दशमलव चार बराबर भुजा वाला वर्ग का जो क्षेत्रफल है ये दो बार उसमें इंक्लूड हो गया। एक बार क्या करेंगे घटा लेंगे, तो इसका देखिए क्षेत्रफल निकालिएगा, वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, तो दो दशमलव चार गुने दो दशमलव चार कीजिएगा कितना हो जाएगा पाँच सौ छिहत्तर, ये इतना हो गया पाँच सौ छिहत्तर, पाँच दशमलव सेवन फाइव दशमलव देंगे तो इतना हो जाएगा। तो देखिए इसका क्षेत्रफल यहाँ से यहाँ तक हो गया एक सौ अड़सठ।
और यहाँ से यहाँ तक हो गया एक सौ आठ। इस दोनों को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो चलिए अब जोड़ते हैं। देखिए आठ आठ सोलह, छ एक हो गया सात, और एक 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 कितना हो गया दो। अब इस ये जो दो बार काउंट हुआ था, इधर से भी इधर से भी काउंट हुआ था, इधर से भी काउंट हुआ था, इसको तो घटाना पड़ेगा, ये वर्ग का क्षेत्रफल। तो चलिए अब वर्ग का क्षेत्रफल घटाइएगा तो कितना, देखिए अब चलिए इसको घटाते हैं, घटाइएगा पाँच दशमलव सेवन सिक्स। अब देखिए इसको घटाइएगा चार हो गया, और ये क्या हो गया दो। अब देखिए ये क्या हो गया जीरो, अब ये क्या हो गया इतना हो गया। तो देखिए ये हो गया आपका रास्ता का, ये जो देख रहे हैं आप रास्ता, इसका क्षेत्रफल हो गया। अब आपसे एक चीज और पूछता है, ये छायांकित भाग का क्षेत्रफल पूछता है। तो जब इसका क्षेत्रफल निकल गया कितना, इसका क्षेत्रफल निकल गया सत्ताईस जीरो दशमलव दो चार। तो अब क्या करेंगे, बड़ा का क्षेत्रफल निकालेंगे, ये बड़ा आयत का क्षेत्रफल। तो बड़ा का लंबाई कितना है सत्तर और चौड़ाई कितना है पैंतालीस। तो बड़ा का लंबाई कितना है तो सत्तर और चौड़ाई कितना है पैंतालीस। तो बड़ा का क्षेत्रफल निकाल लेंगे, इस दोनों को गुना कीजिएगा। तो गुना करने के बाद कितना हो जाएगा, तो देखिए इस दोनों को गुना कीजिएगा तो हो जाएगा आपको, देखिए दोस्तों इसका मैं आपको गुना करके इंक्लूड किया हूं ताकि आपका वीडियो बड़ा नहीं हो, इसीलिए ये सब मैं कर लेता हूं। चलिए इस दोनों को ये बड़ा का क्षेत्रफल निकाल लिया और उसमें से ये रास्ता का मैं क्षेत्रफल यदि घटा दूं, ये रास्ता का क्षेत्रफल, ये रास्ता का क्षेत्रफल आपका इतना आया था, इसको यदि मैं घटा देता हूं तो क्या हो जाएगा, इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। तो दोनों ही पूछता था, इसका क्षेत्रफल पूछता था और रास्ता का क्षेत्रफल, रास्ता का क्षेत्रफल तो इतना हो गया और आपको निकालना है ये छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है। तो चलिए अब क्या करेंगे, ये बड़ा क्षेत्रफल में से ये रास्ता का क्षेत्रफल ये सभी को घटा देंगे तो ये छायांकित भाग का क्षेत्रफल चल आएगा। तो चलिए रास्ता का क्षेत्रफल कितना है, तो देखिए इसको ध्यान से आप इसको घटा लेंगे तो आपका आंसर ये भी चल आएगा। चलिए अब घटाइएगा छः, अब देखिए ये हो गया दस, सॉरी नौ हो जाएगा, सात हो गया, अब ये हो गया आपको कितना नौ हो गया, अब ये कितना हो गया चौदह, चौदह में से सात गया सात हो गया, अब ये क्या हो गया आपको जीरो, तो जीरो हो गया। तो देखिए ये हो गया दस, दस में से दो गया आठ और ये हो गया दो। तो दोस्तों ये हो गया इतना, यानी ये जो देख रहे हैं इसका क्षेत्रफल हो गया इतना। तो देखिए ये भी एक आंसर ये हुआ और ये एक आंसर ये हुआ, ये दोनों आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए दूसरा तरीका से चलते हैं और देखिए वो थोड़ा लॉन्ग हो जाएगा, तो चलिए उसको भी बताते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर देख लीजिए, आंसर कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, चलिए आंसर मिला लीजिए। देखिए ये सही है और देखिए ये भी आपको अट्ठाईस दशमलव सॉरी अट्ठाईस उनासी और दशमलव सेवन सिक्स ये भी सही है। चलिए अब बनाते हैं दूसरे तरीका से, इसका आपका आंसर एक नंबर ऑप्शन हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं दूसरा तरीका।
तो दोस्तों ये देखिए, ये आपका पहला फिगर था, इससे पहला फिगर तो आपसे पूछता क्या था, इसका क्षेत्रफल और ये रास्ता का क्षेत्रफल दोनों पूछता था। तो चलिए अब क्या करते हैं, इससे पहला जो प्रश्न बताया था उसी डायग्राम के अनुसार इसको भी बनाते हैं। ये हो गया आपका सेकेंड मेथड। चलिए अब देखिए क्या करते हैं। अब देखिए ये जो आप देख रहे थे दो दशमलव चार मीटर चौड़ी, इसको नीचे कर दिया मैंने, और ये इधर से जो आप देख रहे थे इसको इधर कर दिया। तो ये देखिए अब मैं निकालना है, मान लीजिए छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या निकालना है, छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है। तो लंबाई में कितना का घट घट जाएगा, चलिए लंबाई को देखिए घटा कितना घट जाएगा। तो देखिए इसमें क्या आ जाएगा, लंबाई यहाँ से यहाँ, मान लीजिए इसका क्षेत्रफल जब निकालना रहेगा, इसका लंबाई निकालेंगे, पूरा का लंबाई कितना है सत्तर, पूरा का लंबाई कितना है सत्तर है, और इसका यदि हमको सिर्फ क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक लंबाई फाइंड करना है, इतना चौड़ाई को घटाएंगे तो ये छायांकित भाग का लंबाई हो जाएगा। तो लंबाई में कितना घटाएंगे, लंबाई में घटाएंगे दो दशमलव चार घटाएंगे, तो घटाइएगा देखिए कितना हो जाएगा छ, और देखिए दोस्तों ये हो गया छ, अब देखिए ये हो गया नौ, नौ में से अगर दो जाएगा तो सात हो जाएगा, यहाँ क्या हो जाएगा छ। तो ये देखिए यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक आपका लंबाई हो गया कितना हो गया, तो देखिए सड़सठ दशमलव छः हो गया। और उसी तरह से क्या करेंगे, देखिए चौड़ाई निकालेंगे, इसका चौड़ाई निकालेंगे, पूरा देखिए है पैंतालीस, पूरा कितना है यहाँ से यहाँ तक है पैंतालीस, और इतना को जब हम छोड़ देंगे इतना का, तो ये बच गया, इसका, इसका लंब यहाँ से यहाँ तक चौड़ाई आ जाएगा। तो देखिए पूरा है पैंतालीस, पूरा कितना है पैंतालीस, उसमें से क्या करेंगे इतना दूरी को घटा लेंगे तो दो दशमलव चार, तो घटाइएगा तो कितना हो जाएगा, देखिए छः हो गया। अब देखिए ये कितना हो जाएगा, ये हो गया आपको चार, चार में से दो गया दो, अब ये हो गया आपको चार। अब देखिए ये हो गया आपका यहाँ से यहाँ तक कितना हो गया बयालीस दशमलव छः, तो ये हो गया, देखिए यहाँ से यहाँ तक ये छायांकित भाग का लंबाई कितना इतना हो गया, और छायांकित भाग का चौड़ाई बयालीस दशमलव छः हो गया। इसका क्षेत्रफल निकालना छायांकित भाग का कैसे निकालेंगे, तो लंबाई गुने चौड़ाई, इस दोनों को गुना कर लीजिएगा। गुना करने के बाद देखिए आपको सिंपल वे में बिल्कुल आसानी से आंसर आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों इसका आंसर ये आ जाएगा। अब चलिए समझते हैं इसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे। चलिए अब देखिए आपको समझाते हैं। तो ऐसे एक डायग्राम बनेगा, ऐसे देखिए ये कुछ नहीं ऐसे बनेगा, तो ऐसे बनेगा, देखिए समझिए सिंपल वे में ये तो आ गया। चलिए अब देखिए ऐसे बनेगा डायग्राम। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक का आपका, यहाँ से यहाँ तक का लंबाई हो गया सत्तर और चौड़ाई कितना हो गया दो दशमलव चार। तो इस दोनों को गुना कीजिएगा, तो देखिए इस दोनों को गुना कीजिएगा तो सात चौके अट्ठाईस, सात दूनी चौदह और दो सोलह, इतना आ जाएगा, दशमलव उड़ जाएगा। अब देखिए ये हो गया यहाँ से यहाँ तक का क्षेत्रफल। इसी प्रकार से एक और आपको आयत बन रहा है, ऐसे बन रहा है आयत, देखिए ऐसे आयत बन रहा है। इसका देखिए आपको लंबाई दे दिया पैंतालीस और चौड़ाई देखिए इसमें कितना दिया है दो दशमलव चार। इसको भी गुना कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, देखिए इसको गुना कर लीजिएगा। देखिए ये हो, इसका भी क्षेत्रफल निकालिएगा, इसका क्षेत्रफल, इसका देखिए इसका क्षेत्रफल और इसका क्षेत्रफल निकाल दीजिएगा। और ये देखिए यहाँ दो बार काउंट हो रहा है, ये क्या है, वर्ग है। तो सिंपल वे में आप बना लीजिएगा, लगभग लगभग बन जाएगा। चलिए एक बार देख लेते हैं। तो देखिए इसको कैसे बनाइएगा। अब देखिए इसको जब भी आप गुना कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, देखिए इस दोनों का इसका क्षेत्रफल निकालिएगा, इसका क्षेत्रफल हो जाएगा एक सौ आठ, एक सौ आठ हो जाएगा, दशमलव कुछ आएगा तो उसके बाद जीरो आएगा, जीरो हट जाएगा, ये देखिए दशमलव है। तो इसका क्षेत्रफल हो गया आपको एक सौ आठ और इसका क्षेत्रफल हो गया एक सौ अड़सठ। अब इसमें देखिए दो बार को क्या चीज काउंट हुआ था आपका वर्ग, दो बार वर्ग काउंट हुआ था। तो चलिए यहां से यहां तक क्षेत्रफल हो गया एक सौ अड़सठ और यहां से यहां तक क्षेत्रफल हो गया एक सौ आठ। इस दोनों को जोड़ लीजिएगा। चलिए अब जोड़ लेते हैं, ये हो गया आठ आठ सोलह सात एक एक दो, ये हो गया आपका यहां से यहां तक का और यहां से यहां तक। इसमें देखिए वर्ग दो दशमलव, ये देखिए दो दशमलव चार मीटर, दो दशमलव चार मीटर, दो दशमलव चार मीटर, दो दशमलव चार मीटर का ये क्या है आपका वर्ग बन गया। तो वर्ग दो बार आ गया था, तो वर्ग का एक वर्ग का क्षेत्रफल घटा लेंगे। वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, भुजा आ गया दो दशमलव चार गुनी दो दशमलव चार कीजिएगा तो पांच दशमलव सेवन सिक्स आएगा। अब देखिए ये आया इधर का क्षेत्रफल और इधर क्षेत्रफल ऐड करके आ गया इतना, और ये जो था दो बार जो काउंट हुआ था ये वर्ग, तो एक बार का क्षेत्रफल आ गया इतना, एक बार का क्षेत्रफल घटाना पड़ेगा तो पांच दशमलव क्या करेंगे, पांच दशमलव सेवन सिक्स को घटा लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो चार हो गया, दो हो गया, और ये देखिए क्या हो जाएगा जीरो, और ये हो गया टू सेवन। तो देखिए दोस्तों ये भी घटाने के बाद आपका इतना आंसर आ गया। तो दोस्तों मेरे चैनल पे नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि जो कुछ भी अपडेट मिले सबसे पहले आप तक मिल पहुंचे। और एक चीज दोस्तों, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि मनोबल बने रहे और आप तक मैं सभी वीडियो लेटेस्ट जितने भी आपको जितना आसानी से आसानी उतना तक पहुंचाते रहूं। Thank you दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।